एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज हम 25 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न को देखेंगे। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, इसलिए पूरा वीडियो आप अवश्य देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा फ्रेंड्स, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल है फ्रेंड्स कि अबुल फजल को मृत्यु किसने दी थी। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग गेस करते चलिएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। तो अबुल फजल को मृत्यु किसने दी थी, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शहजादा सलीम। ठीक है फ्रेंड्स, कहीं कहीं पे आपको शहजादा सलीम की जगह पर जहांगीर दिया हुआ रहेगा, तो कंफ्यूजन नहीं यहाँ पैदा करना है फ्रेंड्स, क्योंकि जहांगीर के बचपन का नाम ही सलीम था। तो देखिए इसमें नोट्स में लिखा हुआ है कि 1602 ईस्वी में जहांगीर ने अबुल फजल को मृत्यु दी थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो प्रश्न क्या था, अबुल फजल को मृत्यु किसने दी, तो शहजादा सलीम, वहाँ पर कहीं कहीं पे जहांगीर भी लिखा रहेगा। चलिए सवाल नंबर 2 को देखते हैं। सवाल नंबर 2 है कि संसार की अधिकतम खाद्यान्न फसलें किस कुल से संबंधित है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, गेस करिएगा। संसार की अधिकतम खाद्यान्न फसलें किस कुल से संबंधित है, जिसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ग्रामीणी कुल के है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सवाल नंबर 3 को देखते हैं। सवाल नंबर 3 आप लोग के सामने यह रहा फ्रेंड्स कि पौधों की वृद्धि के लिए सबसे महत्वपूर्ण यौगिक निम्न में से कौन है। तो पौधों की वृद्धि के लिए सबसे महत्वपूर्ण यौगिक है आपका नाइट्रोजन। ठीक है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए एक चीज याद रखिएगा फ्रेंड्स, प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि पेड़ पौधे हैं जो नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या चीज, नाइट्रेट के रूप में। तो ये भी आप याद रखिएगा कि पेड़ पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करते हैं, तो नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। तो सवाल यहाँ क्या था कि पौधे की वृद्धि के लिए सबसे महत्वपूर्ण यौगिक निम्न से कौन है, तो नाइट्रोजन है। चलिए सवाल नंबर 4 को देखते हैं। सवाल नंबर 4 है कि पहला दर्शन में एक पेट्रोल इंजन को पहचाना जाता है। ठीक है, यानी पहली बार पेट्रोल इंजन को पहचानने का क्या तरीका है, ठीक है, किस तरह से पहचानेंगे पहला दर्शन में, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number D, spark plug के द्वारा पहचाना जाता है। प्रश्न नंबर 4 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए प्रश्न नंबर 5 को देखते हैं। प्रश्न नंबर 5 है, पनीर बनाने में किस किण्वन प्रयोग होता है। इसका राइट आंसर गेस कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रेनिन का। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सवाल नंबर 6 को देखें। सवाल नंबर 6 है आपके सामने कि प्रथम जैन संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था। ये भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये भी पूछा जाता है कि प्रथम जैन संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था, तो पाटलिपुत्र में हुआ था। जैसा कि आप लोग को पता है फ्रेंड्स कि जैन संगीति टोटल कितने हुए थे, तो 2 हुए थे। पहला हुआ था पाटलिपुत्र में और दूसरा गुजरात के बलबी में हुआ था, ये भी याद रखिएगा। तो प्रश्न यहाँ पूछा जा रहा है कि प्रथम जैन संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था, इसके अध्यक्ष कौन थे, तो गेस करें इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्थूलभद्र थे। प्रथम जैन संगीति का जो आयोजन हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे? तो स्थूल भद्र थे। चलिए सवाल नंबर 7 को देखते हैं। कैंसर से लड़ने के लिए कौन सा जानवर उपयोगी है? तो कौन सा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तारा मछली। तारा मछली है जो कैंसर से लड़ने के लिए उपयोगी है। चलिए सवाल नंबर 8 को देखते हैं। सवाल नंबर 8 है, सवाल नंबर 8 रहा फ्रेंड्स कि भोजन श्रृंखला का 10% सिद्धांत किसने दिया था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है फ्रेंड्स, गेस करें इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भोजन श्रृंखला है उसका 10% का सिद्धांत किसने दिया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लिंडमैन ने दिया था। सवाल नंबर 9 को देखते हैं। सवाल नंबर 9 है कि सामान्य नेत्र के रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है, कैसा प्रतिबिंब बनता है? प्रश्न एक बार फिर से सुने कि सामान्य नेत्र के रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है। ऑप्शन गेस कीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वास्तविक और उल्टा बनता है। प्रश्न नंबर 10 को देखते हैं। प्रश्न नंबर 10 है फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन सा स्थान 1857 के विद्रोह से अछूता रहा है? तो गेस करें इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मद्रास। चलिए सवाल, हाँ फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर 11 को देखें कि कौन सी पंचवर्षीय योजना केवल 4 वर्ष की थी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पंचवर्षीय योजना कितने वर्ष के लिए बनाई जाती है? तो 5 वर्षों के लिए बनाई जाती है। तो इनमें से कौन सी पंचवर्षीय योजना है जो सिर्फ 4 वर्ष चली थी? तो गेस करें इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, पांचवी पंचवर्षीय योजना है जो केवल 4 वर्ष की थी। चलिए अब सवाल नंबर 12 को देखते हैं। सवाल नंबर 12 देखिए काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका राइट आंसर क्या होगा गेस करिएगा। आर्थिक नियोजन विषय है किसका है? संघ सूची का, समवर्ती सूची का, राज्य सूची का या डी किसी विशेष सूची में उल्लेखित नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, समवर्ती सूची का। आर्थिक नियोजन जो विषय है किसका? तो समवर्ती सूची का विषय है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए तो सवाल नंबर 13 को देखिए। सवाल नंबर 13 है कि देश में पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? देश में पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्रीय विकास परिषद। चलिए सवाल नंबर 14 को देखते हैं। सवाल नंबर 14 है कि भारत में 1 रुपये के नोट तथा सिक्के किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? सिंपल सा प्रश्न है, गेस करें इसका राइट आंसर क्या होगा। कि भारत में 1 रुपये के नोट तथा सिक्के किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत सरकार द्वारा जारी किया जाता है। सवाल नंबर 15 को देखें।
सवाल नंबर 15 है कि मरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? सिंपल सा प्रश्न है फ्रेंड्स, गेस करिए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रशांत महासागर में मरियाना ट्रेंच है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सवाल नंबर 16 को देखिए। सवाल नंबर 16 है, बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवात की सामान्य दिशा क्या होती है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है फ्रेंड्स। प्रश्न एक बार फिर से सुने, इसका राइट आंसर गेस करें कि बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवातों की सामान्य दिशा क्या होती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उत्तर से पश्चिम, ऑप्शन नंबर ए इसका है जो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलिए सवाल नंबर 17 को देखिए। सवाल नंबर 17 है कि किस अभयारण्य को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभयारण्य के रूप में जाना जाता था? ये प्रश्न मैं पहले भी करा चुका हूं फ्रेंड्स, इसका जवाब आप लोग सही करिएगा जरूर कि किस अभयारण्य को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभयारण्य के रूप से जाना जाता था। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केवला देव राष्ट्रीय उद्यान को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभयारण्य के नाम से भी जाना जाता था। चलिए सवाल नंबर 18 को देखते हैं। सवाल नंबर 18 काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि टाइम कीपर शब्द किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए में क्रिकेट, बी में कुश्ती, सी में हॉकी और डी में गोल्फ। तो देखिए जो टाइम कीपर शब्द है वो कुश्ती से संबंधित है। प्रश्न नंबर 18 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कुश्ती से। टाइम कीपर किससे संबंधित है? कुश्ती से, याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सवाल नंबर 19 को देखिए। सवाल नंबर 19 है फ्रेंड्स कि शिव का नर्तक स्वरूप चिदम्बरम स्थित प्रख्यात नटराज मूर्ति का निर्माण किसने किया था? किस वंश ने किया था फ्रेंड्स, गेस करें। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चोल वंश ने किया था। ठीक है, चलिए सवाल नंबर 20 को देखते हैं। सवाल नंबर 20 है क्या है कि ब्रिटिश द्वारा प्लासी युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया था? ठीक है फ्रेंड्स, देखिए प्लासी के युद्ध से एक प्रश्न हमेशा पूछा जाता है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। ब्रिटिश द्वारा प्लासी युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया था? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, रॉबर्ट क्लाइव के। देखिए प्लासी के युद्ध कब हुआ था फ्रेंड्स, इसको आप डेट के साथ जरूर याद रखिएगा। तो प्लासी का युद्ध कब हुआ था देख लेते हैं। प्लासी का युद्ध हुआ था 23 जून 1757 ईस्वी को प्लासी की लड़ाई हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, और इस युद्ध में क्या हुआ था कि जो रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में लड़ा गया था और किसको हराया था, तो नवाब सिराजुद्दौला को हराया गया था। तो जरूर याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ प्रश्न था ब्रिटिश द्वारा प्लासी युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया था, तो रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में लड़ा गया था। और कब हुआ था, तो 23 जून 1757 ईस्वी में। इसमें रॉबर्ट क्लाइव ने किसको हराया था, सिराजुद्दौला को हराया था। चलिए सवाल नंबर 21 को देखिए। सवाल नंबर 21 है कि 1857 के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की संख्या सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या थी, यानी कहाँ से, किस प्रांत से सर्वाधिक संख्या थी 1857 के संघर्ष में? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अवध से ज़्यादा संख्या थी। कहाँ से? अवध से। तो चलिए सवाल नंबर 22 को देखते हैं। सवाल नंबर 22 है फ्रेंड्स कि भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, गेस कीजिए। भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? उपचयन, अपचयन, संयोजन या विस्थापन। तो देखिए भोजन का जो पचना है यह है जो उपचयन प्रकार की अभिक्रिया है। ठीक है, भोजन का पचना एक रासायनिक अभिक्रिया है, तो उसमें किस तरह का है? तो उपचयन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। प्रश्न नंबर 23 को देखते हैं। प्रश्न नंबर 23 है, प्रश्न नंबर 23 है कि किसी तत्व के गुणों को प्रदर्शित कौन करता है? तो किसी तत्व के गुणों को कौन प्रदर्शित करता है? इलेक्ट्रॉन करता है या प्रोटॉन करता है या न्यूट्रॉन करता है या परमाणु क्रमांक करता है? गेस करें इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, परमाणु क्रमांक है जो किसी तत्व के गुणों को प्रदर्शित करता है। चलिए सवाल नंबर 24 को देखिए। सवाल नंबर 24 है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है फ्रेंड्स कि एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? सवाल एक बार फिर से सुने कि एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत को किसने प्रतिपादन किया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बीडल एवं टाइटम ने प्रतिपादित किया था। किसने? बीडल एवं टाइटम ने। चलिए इस क्वेश्चन का इस वीडियो का लास्ट प्रश्न को देखते हैं फ्रेंड्स, जिसका जवाब आप हमें कमेंट करके बताइएगा। तो आज का सवाल रहा आप लोग के लिए कि भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? ऑप्शन ए में प्रथम क्षेत्र का, बी में द्वितीय क्षेत्र का, सी में तृतीय क्षेत्र का या डी में चतुर्थ क्षेत्र का। प्रश्न एक बार फिर से सुने कि भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैं प्रत्येक दिन आपको जीके जीएस का वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ फ्रेंड्स, आप लोग भी पढ़ाई से संपर्क बनाए रखें। ठीक है, इससे आगे चल के आपको फ़ायदा होगा और जीके जीएस का लेवल अच्छा बना रहेगा फ्रेंड्स। इसलिए 10 मिनट समय निकाल कर करके आप प्रत्येक दिन जरूर वीडियो देखिए और अच्छा लगे फ्रेंड्स तो लाइक और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए thank you, धन्यवाद।